हेलो एवरीवन, मैं आपकी हिंदी अध्यापिका दिव्या। आशा करती हूँ कि आप अपने घर पर स्वस्थ होंगे। आज हम करेंगे कक्षा नौ की पुस्तक हिंदी कृतिका भाग एक का पाठ तीन, रीढ़ की हड्डी। रीढ़ की हड्डी एक एकांकी है, जिसमें लेखक ने बड़ी ही सरलता से इस शीर्षक की सार्थकता को स्पष्ट किया है। रीढ़ की हड्डी एक शरीर के लिए आवश्यक अंग है। अगर रीढ़ की हड्डी ना हो तो व्यक्ति ना तो चल सकता है, ना ही उठ बैठ सकता है। उसी प्रकार हमारे समाज को भी एक इसी तरह की रीढ़ की हड्डी की आवश्यकता होती है। उसमें युवा पीढ़ी का चरित्रवान और आत्मनिर्भर होना बहुत ही आवश्यक होता है। जो व्यक्ति समाज को चरित्रहीन बनाते हैं और समाज के लिए कुछ अच्छा नहीं करते हैं और जो दकियानुसी विचार रखते हैं, ऐसे व्यक्तियों को समाज के लिए एक कलंक माना जाता है। और इसी एकांकी का मुख्य उद्देश्य यह भी है कि विवाह योग्य लड़कियों की आवाज़ को बुलंद करना। विवाह योग्य लड़कियाँ इस पाठ में उमा नाम की लड़की के माध्यम से स्पष्ट की गई है। जो उमा नाम की लड़की है, यह हमें ये एक संदेश देती है। इसके माध्यम से लेखक ने कुछ ऐसे व्यंग्य भी प्रस्तुत किए हैं जो उन लोगों के ऊपर एक कटाक्ष है जो कि लड़कियों को सिर्फ़ मेज कुर्सी की तरह ही देखते हैं कि अगर हम लड़की को देखने के लिए जाएँ तो उसमें हर तरह की क्वालिटी हो, लेकिन वो ये नहीं देखते कि हमारे लड़के के अंदर भी कुछ क्वालिटी का होना बहुत ज़रूरी है। तो ऐसे ही विचारों के साथ शुरू करते हैं पाठ रीढ़ की हड्डी।
हिंदी की पुस्तक कृतिका भाग एक, पाठ नंबर तीन, रीढ़ की हड्डी, जिसके लेखक हैं जगदीश चंद्र माथुर। आइए पाठ शुरू करते हैं। मामूली तरह से सजा हुआ एक कमरा। अंदर के दरवाजे से आते हुए जिन महाशय की पीठ नज़र आ रही है, वे अधेड़ उम्र के मालूम होते हैं। एक तख्त को पकड़े हुए पीछे की ओर चलते चलते कमरे में आते हैं। तख्त का दूसरा सिरा उनके नौकर ने पकड़ रखा है। एक जगह का वर्णन किया गया है, एक कमरे का वर्णन किया गया है, जो कि मामूली तरह से सजा हुआ है और अंदर के दरवाजे से एक व्यक्ति आ रहा है जिसकी की पीठ नज़र आ रही है और वो कुछ अधेड़ उम्र के हैं, अधेड़ उम्र बुज़ुर्ग हैं और उन्होंने एक तख्त को पकड़ रखा है जिसको दूसरे किनारे से उनके नौकर ने पकड़ रखा है। बाबू, अबे धीरे धीरे चल, अब तख्त को उधर मोड़ दे, उधर बस बस। उसके बाद नौकर कहता है, बिछा दूँ साहब? अब बाबूजी कहते हैं बड़ी तेज आवाज़ में, और क्या करेगा, परमात्मा की यहाँ अक्कल बंट रही थी तो तू देर से पहुँचा था क्या? बिछा दूँ साहब, और यह पसीना किस लिए बहाया है? नौकर कहता है, तखत बिछाता है, कहता है ही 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 ही, क्योंकि उसके पास और कोई इलाज ही नहीं होता। जो बाबू साहब ने कह दिया वही बेचारे नौकर ने करना होता है। आगे बाबू साहब कहते हैं, हंसता क्यों है अबे, हमने भी जवानी में कसरतें की है, कलसों से नहाता था लोटों की तरह, यह तख्त क्या चीज है, उसे सीधा कर यों, हाँ बस बस, और सुन, बहू जी से दरी मांग ला, इसके ऊपर बिछाने के लिए चद्दर भी, कल जो धोबी के यहाँ से आई है वही। नौकर जाता है, बाबू साहब इस बीच में मेज पोश भी ठीक करते हैं। मेज पोश मेज के ऊपर बिछाया जाने वाला कपड़ा। एक झाड़न से गुलदस्ते को भी साफ करते हैं। कुर्सियों पर भी दो चार हाथ लगाते हैं, यानी कि कुर्सियों भी साफ कर देते हैं। सहसा घर की मालकिन प्रेमा आ जाती है, तो गदम्बी रंग और छोटा कद, चेहरे और आवाज़ से जाहिर होता है किसी काम में बहुत व्यस्त है। उनके पीछे पीछे भीगी बिल्ली की तरह नौकर भी आ रहा है खाली हाथ। बाबू साहब दोनों तरफ देखने लगते हैं। अब यहाँ बाबू साहब का नाम दिया गया है, नाम है उनका राम स्वरूप। उसके बाद प्रेमा कहती है, मैं कहती हूँ तुम्हें इस वक्त धोती की क्या जरूरत पड़ गई, एक तो वैसे ही जल्दी जल्दी में। राम स्वरूप कहता है, धोती? प्रेमा कहती है, हाँ अभी तो बदल कर आए हो, और फिर न जाने किस लिए। अब रामस्वरूप कहते हैं, लेकिन तुमसे धोती मांगी किसने? प्रेमा कहती है, यही तो कह रहा था रतन। रतन जो नौकर है। राम स्वरूप कहता है, क्यों बेरतन, तेरे कानों में डांट लगी है क्या? डांट लगी है इसका मतलब तुझे ऊँचा सुन रहा है क्या? मैंने कहा था धोबी के यहाँ से जो चद्दर आई है उसे मांग ला, अब तेरे लिए दूसरा दिमाग कहाँ से लाऊं, उल्लू कहीं का। अब रामस्वरूप नौकर को डांटते हुए कहते हैं ये बातें। फिर से प्रेमा कहती है, अच्छा जा पूजा वाली कोठरी में लकड़ी के बक्स के ऊपर धुले हुए कपड़े रखे हैं ना, उन्हीं में से एक चद्दर उठा ला। रतन कहता है कि और दरी? प्रेमा कहती है, दरी तो यहीं रखी है कोने में, वह पड़ी तो है। रामस्वरूप दरी उठाते हुए कहते हैं, बीबी जी के कमरे में से हारमोनियम भी उठा ला और सितार भी, जल्दी जा। रतन जाता है, पति पत्नी तखत पर दरी बिछा लेते हैं। उसके बाद प्रेमा कहती है, लेकिन वह तुम्हारी लाडली बेटी तो मुंह फुलाए बैठी है। अब यहाँ लाडली बेटी जिसके रिश्ते की बात आगे होगी उसका जिक्र किया गया है, जो कि बेटी है राम स्वरूप और प्रेमा की।
अब रामस्वरूप कहता है, मुँह फुलाए और तुम उसकी माँ किस मर्ज की दवा हो? जैसे तैसे करके तो वे लोग पकड़ में आए हैं। अब तुम्हारी बेवकूफ़ी से सारी मेहनत बेकार जाए तो मुझे दोष मत देना। क्योंकि जब लड़की का रिश्ता किया जा रहा था, तब राम स्वरूप ने ये बातें कही है कि बड़ी मुश्किल से तो वो लोग हाँ की की है उन्होंने लड़की देखने के लिए, क्योंकि रिश्ते उनके हिसाब से बहुत कम मिलते हैं, इसलिए। प्रेमा कहती है तो मैं ही क्या करूँ? सारे जतन करके तो हार गई। तुम्ही ने उसे पढ़ा लिखा कर इतना सिर चढ़ा रखा है। मेरी समझ में तो ये आ ई, ये पढ़ाई लिखाई के जंजाल आते नहीं। अपना जमाना अच्छा था, आ ई पढ़ ली, गिनती सीख ली, बहुत हुआ तो स्त्री सुबोधनी पढ़ ली। स्त्री सुबोधनी उस समय की पत्रिका का नाम है। सच पूछो तो स्त्री सुबोधनी में ऐसी ऐसी बातें लिखी हैं, ऐसी बातें कि क्या तुम्हारे बीए एमए की पढ़ाई होगी, और आजकल के तो लक्षण ही अनोखे हैं। लक्षण लक्षण, फीचर्स। आगे रामस्वरूप कहता है, ग्रामोफोन बाजा होता है ना? प्रेमा कहती है, क्यों? रामस्वरूप कहता है, दो तरह का होता है, एक तो आदमी का बनाया हुआ, उसे एक बार चलाकर जब चाहे तब रोक लो। दूसरा परमात्मा का बनाया हुआ, रिकॉर्ड एक बार चढ़ा तो रुकने का नाम नहीं। अब ये बातें राम स्वरूप अपनी घरवाली के लिए बोलता है, अपनी मिसेज के लिए कहता है, क्योंकि वो एक बार जब बोलना शुरू हो जाती है तो वो चुप ही नहीं होती है। तो राम स्वरूप ने उसको ग्रामोफोन की एक संज्ञा दी है कि एक बार तुमने बोलना शुरू कर दिया तो तुम चुप ही नहीं होती हो। आगे प्रेमा कहती है, हटो भी, तुम्हें ठठोली ही सूझती रहती है, यह तो होता नहीं। ठठोली होता है मजाक। यह तो होता नहीं कि उस अपनी उमा को राह पर लाते। अब देर ही कितनी रही है उन लोगों के आने में। राम स्वरूप कहता है, तो हुआ क्या? प्रेमा कहती है, तुम्ही ने तो कहा था कि जरा ठीक ठाक करके नीचे लाना। आजकल तो लड़की कितनी भी सुंदर हो, बिना टिमटाम के भला कौन पूछता है। टिमटाम यानी कि मेकअप। इसी मारे मैंने तो पाउडर वोडर उसके सामने रखा था, पर उसे तो इन चीज़ों से न जाने किस जन्म की नफरत है। मेरा कहना था कि आंचल में मुंह लपेट कर लेट गई। यानी कि जैसे ही प्रेमा ने कहा तो उनकी बेटी है वो उन्हीं के आंचल में मुंह लपेट कर लेट गई। भाई मैं बाज आई तुम्हारी इस लड़की से, मतलब कि मैं इस लड़की से दुखी हो गई हूँ। राम स्वरूप, न जाने कैसा इसका दिमाग है, वरना आजकल की लड़कियों के सहारे तो पाउडर का कारोबार चलता है। अब राम स्वरूप का तो ये कहना है कि आजकल की लड़कियां पाउडर का इतना ज़्यादा इस्तेमाल करती है, लेकिन जो उनकी सुपुत्री है वो पाउडर और मेकअप बिल्कुल भी नहीं करती है।
अब प्रेमा कहती है, अरे मैंने तो पहले ही कहा था, एंट्रेंस ही पास करा देते, लड़की अपने हाथ रहती और इतनी परेशानी न उठानी पड़ती, पर तुम तो। राम स्वरूप उसकी बात काटकर बीच में बोलता है, चुप चुप, तुम्हें कतई अपनी ज़ुबान पर काबू नहीं है। कल ही यह बता दिया था कि उन सब लोगों के सामने ज़िक्र और ढंग से ही होगा, मगर तुम तो अभी से सब कुछ उगले देती हो, उनके आने तक तो न जाने क्या हाल करोगी। प्रेमा कहती है, अच्छा बाबा, मैं न बोलूँगी, जैसी तुम्हारी मर्ज़ी हो करना, बस मुझे तो मेरा काम बता दो। राम स्वरूप कहता है, तो उमा को जैसे हो तैयार कर लो, न सही पाउडर वैसे कौन बुरी है। मतलब कि अगर पाउडर नहीं लगाएगी तो भी वो बुरी थोड़ी लगती है, तो उसको जैसे भी है ले आओ। पान लेकर भेज देना उसे, और नाश्ता तो तैयार है ना। अब यहाँ राम स्वरूप नाश्ता और पान से रिलेटेड बातें पूछता है कि नाश्ता वगैरह तैयार है ना। तो उसके बाद रतन का आना हो जाता है, यानी कि जो उनका नौकर है। आ गया रतन, इधर ला इधर, बाजा नीचे रख दे, चद्दर खोल, पकड़ तो जरा उधर से। उसके बाद चद्दर बिछाई जाती है। फिर प्रेमा कहती है, नाश्ता तो तैयार है, मिठाई तो वे लोग ज़्यादा खाएँगे नहीं, कुछ नमकीन चीज़ें बना दी है, फल रखे ही हैं, चाय तैयार है और टोस्ट भी, मगर हाँ मक्खन मक्खन तो आया ही नहीं। अब प्रेमा को याद आता है कि जो तैयारी मैंने करनी थी वो तो सारी हो चुकी है, लेकिन मक्खन नहीं आया है। अब राम स्वरूप कहता है, क्या कहा, मक्खन नहीं आया? तुम्हें भी किस वक्त याद आई है? जानती हो मक्खन वाले की दुकान दूर है, पर तुम्हें तो ठीक वक्त पर कोई बात सूझती ही नहीं। अब बताओ रतन मक्खन लाए कि यहाँ का काम करे? दफ्तर के चपरासी से कहा था आने के लिए, सो नखरों के मारे। अब राम स्वरूप कहता है कि मैंने दफ्तर के चपरासी को बोला था काम करवाने के लिए आ जाना, लेकिन वो आया नहीं, तो उसके कारण राम स्वरूप को लग रहा है कि उसके नखरे हो गए हैं, मतलब वो आने में आनाकानी कर रहा है। आगे प्रेमा कहती है, यहाँ का काम कौन ज़्यादा है, कमरा तो सब ठीक ठाक है ही, बाजा सितार आ ही गया, नाश्ता यहाँ बराबर वाले कमरे में ट्रे में रखा हुआ है, सो तुम्हें पकड़ा दूँगी, एक आध चीज़ खुद भी ले लेना। इतनी देर में रतन मक्खन ले ही आएगा, दो आदमी ही तो हैं। अब राम स्वरूप कहता है, हाँ एक तो बापू बाबू गोपाल प्रसाद और दूसरा खुद लड़का है। देखो उमा से कह देना कि जरा करीने से आए, मतलब शर्मा कर आए। ये लोग जरा ऐसे ही हैं, गुस्सा तो मुझे बहुत आता है इनके दकियानूसी ख्यालों पर। दकियानूसी ख्यालात होते हैं जो पुराने रीति रिवाजों से, जिनकी तंग सोच के जो व्यक्ति होते हैं, ऐसे ख्यालों के व्यक्ति को दकियानूसी ख्यालों वाला व्यक्ति कहा जाता है।
खुद पढ़े लिखे हैं, वकील हैं, सभा सोसाइटियों में जाते हैं, मगर लड़की चाहते हैं ऐसी कि ज़्यादा पढ़ी लिखी न हो। अब जो लड़के वाले देखने के लिए आने वाले हैं, उनके पिता का नाम बताया गोपाल प्रसाद, और वो किस तरह के व्यक्ति है वो बताया गया है। प्रेमा कहती है, और लड़का राम स्वरूप बताता है, बताया तो था तुम्हें, बाप शेर है तो लड़का सवा शेर। बीएससी के बाद लखनऊ में ही तो पढ़ता है, मेडिकल कॉलेज में। कहता है कि शादी का सवाल दूसरा है, तालीम का दूसरा, क्या करूँ मजबूरी है। मतलब अपना है, वरना इन लड़कों और इनके बापों को ऐसी कोरी कोरी सुनाता कि ये भी। अब यहाँ राम स्वरूप ने बताया कि लड़का मेडिकल कॉलेज में बीएससी कर रहा है, लेकिन लड़का क्या कहता है कि पढ़ाई तो अपनी जगह, लेकिन शादी के लिए मुझे ज़्यादा पढ़ी लिखी लड़की नहीं चाहिए। तो उस राम स्वरूप कहता है कि ये तो मेरी मजबूरी है कि मैं लड़की का बाप हूँ, अदरवाइज़ तो मैं इनको बाप और बेटे को बहुत कोरी कोरी सुनाता, मतलब अच्छी खासी सुनाता उनको। रतन कहता है, जो अब तक दरवाजे के पास चुपचाप खड़ा हुआ था, जल्दी जल्दी, बाबूजी बाबूजी, नौकर रामस्वरूप को कह रहा है। रामस्वरूप कहता है, क्या है? रतन कहता है, कोई दरवाजे पर है, कोई आते हैं। रामस्वरूप दरवाजे से बाहर झांक कर जल्दी मुंह अंदर करते हुए, अरे ए प्रेमा, वे आ भी गए। नौकर पर नजर पड़ती, अरे तू यहाँ खड़ा है बेवकूफ, गया नहीं मक्खन लाने। अब वो नौकर को डांट रहा है, सब चौपट कर दिया, अब ये उधर से नहीं अंदर के दरवाजे से जा, और तुम जल्दी करो प्रेमा, उमा को समझा देना, थोड़ा सा गा देगी। प्रेमा जल्दी से अंदर की तरफ जाती है और उसकी धोती जमीन पर रखे हुए बाजे से अटक जाती है। प्रेमा, ओह यह बाजा वह नीचे ही रख गया है क्या कमबख्त। अब नौकर को कोसती है वो इस बात के लिए। राम स्वरूप कहता है, तुम जाओ मैं रखे देता हूँ जल्दी। उसके बाद प्रेमा जो है वो अंदर चली जाती है। बाबा राम बाबू जो राम स्वरूप है वो बाजा उठाकर रख देते हैं और दरवाजे पर कोई आ जाता है। राम स्वरूप, हैं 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 हैं, आइए आइए, हैं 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 हैं, यानी कि अतिथि का स्वागत किया जा रहा है हंसकर। अब बाबू गोपाल प्रसाद और उसके लड़के शंकर का अंदर आना होता है। आंखों से लोक चतुराई टपक रही है, यानी कि वो आंखों से ही बड़े तेज व्यक्ति लग रहे हैं। आवाज़ से मालूम होता है कि काफ़ी अनुभवी और फितरती महाशय हैं। उनका लड़का कुछ खीस निपोरने वाले नौजवानों में से है। आवाज़ पतली है और खिसियाहट भरी, झुकी कमर इनकी खासियत है। अब यहाँ जो लड़के प्रेमा की लड़की को, उमा को देखने के लिए आए हैं, उनका वर्णन किया है कि लड़के का नाम है शंकर, उसके पिता का नाम है गोपाल प्रसाद। और वो लड़के और उसका बाप जो है वो देखने में काफ़ी एक्सपीरियंस वाले बंदे लग रहे हैं, अनुभवी को एक्सपीरियंस बोलते हैं। और उनका लड़का जो है वो उन नौजवानों में से है जिसकी आवाज़ पतली है और कमर जिसकी झुकी हुई है। आगे राम स्वरूप कहते हैं अपने दोनों हाथ मलते हुए, हैं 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 हैं, इधर तशरीफ़ लाइए इधर, यानी कि तशरीफ़ लाना, बैठने के लिए आमंत्रित करना। बाबू गोपाल प्रसाद बैठते हैं मगर बेंत गिर पड़ता है। राम स्वरूप कहता है, यह बेंत लाइए मुझे दीजिए, कोने में रख देते हैं, सब बैठते हैं फिर। हैं हैं हैं, मकान ढूँढने में तकलीफ तो नहीं हुई? गोपाल प्रसाद कहता है खंखार कर, नहीं, तांगे वाला जानता था और फिर हमें तो यहाँ आना ही था, रास्ता मिलता कैसे नहीं। राम स्वरूप फिर हंसकर बेचारा अगली बात करता है, यह तो आपकी बड़ी मेहरबानी है, मैंने आपको तकलीफ तो दी। गोपाल प्रसाद कहते हैं, अरे नहीं साहब, जैसा मेरा काम वैसा आपका काम, आखिर लड़के की शादी तो करनी ही है, बल्कि यूँ कहिए कि मैंने आपके लिए खासी परेशानी कर दी। राम स्वरूप कहता है हंसकर वही हैं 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 हैं, यह लीजिए, आप तो मुझे कांटों में घसीटने लगे। हम तो आपके सेवक हैं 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 हैं। और कहिए शंकर बाबू, कितने दिनों की छुट्टियाँ हैं? अब ये राम स्वरूप बेचारा अपने फेस पर एक बनावटी स्माइल खुशी लेकर बात किए जा रहा है और अब लड़के से पूछता है कितने दिनों की छुट्टियों के लिए आई हो? तो शंकर आगे जवाब देता है, जी कॉलेज की तो छुट्टियाँ नहीं हैं, वीकेंड चल में चला आया था। रामस्वरूप कहता है, आपके कोर्स ख़त्म होने में तो अब साल भर ही रहा होगा। शंकर ने जवाब दिया, जी यही कोई साल दो साल। साल दो साल? हैं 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 जी, एक आध साल का मार्जिन रखता हूँ। मार्जिन मतलब कि जब कोई पेपर उसके क्लियर नहीं होते हैं या उसकी री वगैरह आ जाती है तो उसकी वजह से उसे ज़्यादा टाइम लग रहा है कोर्स करने में, इसलिए वो बड़े आरामदारी से बता रहे हैं, उस चीज़ को उसने मार्जिन का नाम दे दिया है। गोपाल प्रसाद जी कहते हैं, बात यह है साहब कि यह शंकर एक साल बीमार हो गया था, क्या बताएं, इन लोगों को इसी उम्र में सारी बीमारियां सताती है। एक हमारा जमाना था कि स्कूल से आकर दर्जनों कचौड़ियाँ उड़ा जाते थे, मगर फिर जो खाना खाने बैठते तो वैसे की वैसी ही भूख। राम स्वरूप कहता है, कचौड़ियाँ भी तो उस जमाने में पैसे की दो आती थी, यानी कि एक पैसे की दो।
फिर गोपाल प्रसाद कहता है, जनाब, यह हाल था कि चार पैसे में ढेर सी बालाई आती थी और अकेले दो आने की हजम करने की ताकत थी अकेले। और अब तो बहुतेरे खेल वगैरह भी होते हैं स्कूल में। तब न कोई वॉलीबॉल जानता था, न टेनिस, न बैडमिंटन। बस कभी हॉकी और या क्रिकेट कुछ लोग खेला करते थे। मगर मजाल की कोई कह जाए कि यह लड़का कमज़ोर है। अब शंकर और रामस्वरूप खीसे निपोड़ते हैं। खीसे यानी कि जो वो गोपाल प्रसाद लंबी लंबी अपनी फेंक रहा था ना, उसको बेचारे राम स्वरूप और शंकर जो है वो सुने जा रहे हैं, लपेटे जा रहे हैं। आगे राम स्वरूप कहता है, जी हाँ जी हाँ उस जमाने की बात तो दूसरी थी। हैं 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 हैं। अब गोपाल प्रसाद जोशीली आवाज़ में कहता है, और पढ़ाई का यह हाल था कि एक बार कुर्सी पर बैठे कि बारह घंटे की सिटिंग हो गई। बारह घंटे। जनाब, मैं सच कहता हूँ, उस जमाने का मैट्रिक भी वह इंग्लिश लिखता था फर्राटे की, कि आजकल के एमए की मुकाबला भी नहीं कर सकते। यानी कि उस समय के जो मैट्रिक टेंथ के बच्चे थे, वो भी इतनी बढ़िया इंग्लिश लिखते थे जो आज एमए के बच्चे भी नहीं लिख पाते। रामस्वरूप भी इसकी हाँ में हाँ मिला रहा है। कहता है, जी हाँ जी हाँ यह तो है ही। गोपाल प्रसाद कहता है, माफ़ कीजिएगा बाबू राम स्वरूप, उस जमाने की जब याद आती है, अपने को जब्त करना मुश्किल हो जाता है। यानी कि उस जमाने की जब याद आती है तो खुद को रोकना मुश्किल हो जाता है। राम स्वरूप फिर बेचारा हंस के कह रहा है हैं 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 हैं, जी हाँ वह तो रंगीन जमाना था, रंगीन जमाना। शंकर भी ही ही कर देता है साथ में। अब गोपाल प्रसाद फिर से कहता है, एक साथ अपनी आवाज़ और तरीका बदल कर कहता है अच्छा तो साहब बिज़नेस की बातचीत हो जाए। अब राम स्वरूप चौंक कर कहता है, बिज़नेस? बिज, ओह अच्छा अच्छा लेकिन जरा नाश्ता तो कर लीजिए। उसके बाद गोपाल प्रसाद, यह सब आप क्या तकल्लुफ़ करते हैं? राम स्वरूप फिर से हंसकर कहता है, तकल्लुफ़ किस बात का, यानी कि परेशानी किस बात की? है है है, यह तो मेरी बड़ी तकदीर है कि आप मेरे यहाँ तशरीफ़ लाई। यानी कि आप भी मेरी बहुत अच्छी तकदीर मानता हूँ कि आप लोग मेरे घर आए हो, वरना मैं किस काबिल हूँ, माफ़ कीजिएगा ज़रा, अभी हाजिर हुआ। इतना कहते ही राम पर, राम स्वरूप जो है वो अंदर चले जाते हैं। गोपाल प्रसाद थोड़ी देर बाद दबी आवाज़ में, आदमी तो भला है, मकान वकान से हैसियत भी बुरी नहीं मालूम होती, पता चले लड़की कैसी है। शंकर जी कुछ खंखार कर इधर उधर भी देखता है वो।
गोपाल प्रसाद कहता है, क्यों, क्या हुआ? शंकर जवाब देता है, कुछ नहीं। गोपाल प्रसाद, झुककर क्यों बैठते हो? ब्याह तय करने आए हो, कमर सीधी करके बैठो। तुम्हारे दोस्त ठीक कहते हैं कि शंकर की बैकबोन। इतने में बाबू राम स्वरूप आ जाते हैं, हाथ में चाय की ट्रे लिए हुए मेज पर रख देते हैं। अब गोपाल प्रसाद की बात बीच में रह जाती है। गोपाल प्रसाद, आखिर आप माने नहीं। मतलब जो फॉर्मेलिटी करते हैं ना, जैसे कई बार गेस्ट घर में आ जाए वैसे ही। राम स्वरूप चाय प्याले में डालते हुए, आपको विलायती चाय पसंद है या हिंदुस्तानी? गोपाल प्रसाद, नहीं नहीं साहब, मुझे आधा दूध और आधी चाय दीजिए और ज़रा चीनी ज़्यादा डालिएगा। मुझे तो भाई यह नया फैशन पसंद नहीं। एक तो वैसे ही चाय में पानी काफ़ी होता है और फिर चीनी भी नाम के लिए डाली जाए तो जायका क्या रहेगा चाय का? राम स्वरूप कहते हैं, कहते तो आप सही हैं। अब उनकी हर बात में हाँ हाँ करते हुए, हाँ में हाँ मिलाते हुए प्याला पकड़ते हैं। शंकर खंखार कर कहता है, सुना है सरकार अब ज़्यादा चीनी लेने वालों पर टैक्स लगाएगी। गोपाल प्रसाद चाय पीते हुए, हम्म, सरकार जो चाहे सो कर ले, पर अगर आमदनी करनी है तो सरकार को बस एक ही टैक्स लगाना चाहिए। राम स्वरूप शंकर को अब चाय पकड़ाते हुए कहता है कहता है वह क्या? गोपाल प्रसाद जवाब देता है, खूबसूरती पर टैक्स। इतना कहते ही शंकर और राम स्वरूप हंस पड़ते हैं। मजाक नहीं साहब, यह ऐसा टैक्स है जनाब की देने वाले चूं भी न करेंगे। बस शर्त यह है कि हर एक औरत पर यह छोड़ दिया जाए कि वह अपनी खूबसूरती के स्टैंडर्ड के माफिक अपने ऊपर टैक्स तय कर ले, फिर देखिए सरकार की आमदनी कैसे बढ़ती है। अब रामस्वरूप जोर से हंसते, वाह वाह, खूब सोचा आपने। वाकई आजकल यह खूबसूरती का सवाल भी बेढब हो गया है। हम लोगों के ज़माने में तो यह कभी उठता भी न था। अब आगे गोपाल प्रसाद की तरफ अपनी चाय का कप बढ़ाते हुए, लीजिए चाय का कप और साथ में जो रखे होते हैं कचौरियाँ वगैरह थी वो। गोपाल प्रसाद समोसा उठाते हुए कहता है, कभी नहीं साहब, कभी नहीं। रामस्वरूप कहता है शंकर की तरफ देखकर, आपका क्या ख्याल है शंकर बाबू? अब शंकर पूछता है, कहते किस मामले में? राम स्वरूप जवाब देता है, यही कि शादी तय करने में खूबसूरती का हिस्सा कितना होना चाहिए। गोपाल प्रसाद अब बीच में ही बोल जाता है, यह बात दूसरी है बाबू राम स्वरूप, मैंने आपसे पहले ही कहा था कि लड़की का खूबसूरत होना निहायत ज़रूरी है, कैसे भी हो, चाहे पाउडर वगैरह लगाए, चाहे वैसे ही। बात यह है कि हम आप मान भी जाएँ, मगर घर की औरतें तो राजी नहीं होती। आपकी लड़की तो ठीक है। क्वेश्चन पुट कर दिया गोपाल प्रसाद ने, उसने अपने विचार बता दिए कि लड़की को खूबसूरत दिखना चाहिए, चाहे वह पाउडर लगा के खूबसूरत दिखे या वैसे ही दिखे, ठीक है। और उसके बाद उसने क्वेश्चन पुट कर दिया कि आपकी लड़की तो ठीक है, मतलब खूबसूरत तो है ना। राम स्वरूप, जी हाँ, वह तो अभी आप देख लीजिएगा। गोपाल प्रसाद कहता है, देखना क्या, जब आपसे इतनी बातचीत हो चुकी है तब तो यह रस्म ही समझिए, मतलब कि अब हम सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए देखेंगे। राम स्वरूप हैं हैं हैं, यह तो आपका मेरे ऊपर भारी एहसान है। गोपाल प्रसाद कहते हैं, और जायचा यानी कि जन्म पत्री तो मिल ही गया होगा। राम स्वरूप कहता है, जी जायचे का मिलना क्या मुश्किल बात है, ठाकुर जी के चरणों में रख दिया, बस खुद ब खुद मिला हुआ समझिए। अब राम स्वरूप अपना ईश्वर के प्रति जो विश्वास है वो दर्शा रहा है। गोपाल प्रसाद कहते हैं, यह ठीक कहा आपने, बिल्कुल ठीक, लेकिन हाँ यह जो मेरे कानों में भनक पड़ी है यह तो गलत है ना। अब राम स्वरूप एकदम चौंक कर कहता है कहता है क्या भनक पड़ गई भाई, क्या? गोपाल प्रसाद कहता है, यह पढ़ाई लिखाई के बारे में। जी हाँ, साफ बात है साहब, हमें ज़्यादा पढ़ी लिखी लड़की नहीं चाहिए, मेम साहब तो रखनी नहीं, कोई भुगतेगा उनके नखरों को। कौन भुगतेगा मतलब उनके नखरों को? बस हद से हद मैट्रिक पास होनी चाहिए। क्यों शंकर? अब शंकर भी कहता है, जी हाँ, कोई नौकरी थोड़ी करानी, नौकरी तो करानी नहीं हमने। राम स्वरूप कहता है, नौकरी का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। अब वो क्या करे, लड़की का बाप है, रिश्ता हाथ से जाना नहीं दे देना चाहता, तो उनकी हर बात में हाँ में हाँ मिलाया जा रहा है। आगे गोपाल प्रसाद, और क्या साहब, देखिए कुछ लोग मुझसे कहते हैं कि जब आपने अपने लड़के को बीए एमए तक पढ़ाया है तब उनकी बहुएं भी ग्रेजुएट लीजिए। भला पूछिए इन अक्ल के ठेकेदारों से कि क्या लड़कों की पढ़ाई और लड़कियों की पढ़ाई एक बात है? अरे मर्दों का काम होता ही है पढ़ना और काबिल होना, मगर औरतें तो वही करने लगी, अंग्रेजी अखबार पढ़ने लगी, पॉलिटिक्स वगैरह पर बहस करने लगी, तब तो हो चुकी गृहस्थी। जनाब मोर के पंख होते हैं, मोरनी के नहीं, शेर के बाल होते हैं, शेरनी के नहीं। अब यहाँ गोपाल प्रसाद अपने दकियानूसी और घटिया विचारों के बारे में बता रहा है। उसकी नज़र में लड़कियाँ और लड़कों की पढ़ाई एक जैसी नहीं होनी चाहिए। उसकी नज़र में सिर्फ लड़कों की पढ़ाई अच्छी होनी चाहिए और लड़कियों को सिर्फ चूल्हा चौकी का काम ही ज़्यादा बताना चाहिए।
अगर वो ज़्यादा पढ़ लेगी तो वो पॉलिटिक्स वगैरह पर भी बहस करने लगेगी और अखबार पढ़ने लगेगी। तो वो अपने विचारों के तर्क को आगे बढ़ाते हुए एग्ज़ाम्पल भी देता है कि मोर के पंख होते हैं, मोरनी के नहीं, शेर के बाल होते हैं, लेकिन शेरनी के नहीं। आगे राम स्वरूप कहता है, जी हाँ और मर्द के दाढ़ी होती है, औरत के नहीं, हैं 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 हैं। वहाँ फिर सभी को हँसी आ जाती है। अब ऐसी बात सुनकर शंकर भी हंसता है, लेकिन गोपाल प्रसाद बड़े गंभीर हो जाते हैं, सीरियस हो जाते हैं। कहते हैं हाँ हाँ वह भी सही है। कहने का मतलब यह है कि कुछ बातें दुनिया में ऐसी है जो सिर्फ़ मर्दों के लिए है और ऊँची तालीम, यानी कि अच्छी शिक्षा, भी ऐसी चीज़ों में से एक है। राम स्वरूप अब शंकर से चाय और लीजिए। शंकर कहता है, धन्यवाद, पी चुका। राम स्वरूप ने गोपाल प्रसाद से पूछा। गोपाल प्रसाद ने भी जवाब दे दिया, बस साहब, अब तो ख़त्म ही कीजिए। राम स्वरूप फिर कहता है, आपने तो कुछ खाया ही नहीं, चाय के साथ टोस्ट नहीं थे, क्या बताएँ, वह मक्खन। फिर गोपाल प्रसाद कहता है, नाश्ता ही तो करना था साहब, कोई पेट थोड़ी भरना था। और फिर टोस्ट वोस्ट वोस्ट मैं खाता ही नहीं। राम स्वरूप फिर हैं हैं करके मेज को एक तरफ़ सरका देता है, अंदर के दरवाजे की तरफ़ मुँह करके जरा ज़ोर से कहता है, अरे जरा पान भिजवा देना, सिगरेट मंगवाऊं? गोपाल प्रसाद कहता है, जी नहीं। पान की तस्तरी हाथों में लिए अब राम स्वरूप की लड़की उमा आती है। सादगी के कपड़े, गर्दन झुकी हुई, बाबू गोपाल प्रसाद आँखें गड़ाकर और शंकर आँखें छिपाकर उसे ताक रहे हैं मतलब उसे देख रहे हैं। राम स्वरूप, हैं हैं, यही आपकी लड़की है, लाओ बेटी पान मुझे दे दो। उमा पान की तस्तरी अपने पिता को देती है। उस समय उसका चेहरा ऊपर को उठ जाता है और नाक पर रखा हुआ सोने की रिम वाला चश्मा दिखता है। बाप बेटे चौंक उठते हैं। गोपाल प्रसाद और शंकर एक साथ, चश्मा? राम स्वरूप जरा सक पकाकर, जी वह तो वह पिछले महीने में इसकी आँखें दुखनी आ गई थी, सो कुछ दिनों के लिए चश्मा लगाना पड़ रहा है। अब राम स्वरूप अपनी बेटी को जो चश्मा लगा हुआ है उसको कुछ नज़रअंदाज करवाते हुए अपने तर्क दे रहे हैं। गोपाल प्रसाद, पढ़ाई वढ़ाई की वजह से तो नहीं है ना कुछ? राम स्वरूप कहता है, नहीं साहब, वह तो मैंने अर्ज किया ना। गोपाल प्रसाद कहता है, हूँ। संतुष्ट होकर बड़ा बड़े कोमल से सब्र में कहता है, बैठो बेटी। राम स्वरूप कहता है, वहाँ बैठ जाओ उमा, उस तखत पर, अपने बाजे बाजे के पास। अब उमा वहाँ बैठ जाती है। <clears throat> अब गोपाल प्रसाद कहता है, चाल में तो कुछ खराबी है नहीं, चेहरे पर भी छवि है। हाँ, कुछ गाना बजाना सीखा है? राम स्वरूप कहता है, जी हाँ, सितार भी और बाजा भी। सुनाओ तो उमा एकाध गीत सितार के साथ। अब उमा सितार उठाती है। थोड़ी देर बाद मीरा के मशहूर गीत मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो ना कोई गाना शुरू कर देती है। स्वर में ज़ाहिर है कि गाने का अच्छा ज्ञान है। उसके स्वर में तल्लीनता आ जाती है, यहाँ तक कि उसका मस्तक उठ जाता है। उसकी आँखें शंकर की झेपती सी आँखों से मिल जाती है और वह गाते गाते एक साथ रुक जाती है। राम स्वरूप कहता है, क्यों, क्या हुआ? गाने को पूरा करो उमा। गोपाल प्रसाद कहता है, नहीं नहीं साहब, काफ़ी है, लड़की आपकी अच्छा गाती है। अब उमा सितार रखकर अंदर जाने को उठती है। गोपाल प्रसाद कहता है, अभी ठहरो बेटी। राम स्वरूप भी कहता है, थोड़ा और ठहरो बेटी। गोपाल प्रसाद कहता है, तो तुमने पेंटिंग विंटिंग भी? उमा ने कुछ जवाब नहीं दिया। राम स्वरूप कहता है, हाँ वह तो मैं आपको बताना भूल ही गया, यह जो तस्वीर टंगी हुई है कुत्ते वाली, इसी ने खींची है, और वह उस दीवार पर भी। गोपाल प्रसाद कहता है, हूँ, यह सब तो बहुत अच्छा है, और सिलाई वगैरह? अब राम स्वरूप कहता है, सिलाई तो सारे घर की इसी के जिम्मे रहती है, यहाँ तक कि मेरी कमीजें भी हैं हैं हैं। अब एक लड़की का पिता होने के नाते वो उस लड़की से की अच्छाइयाँ ही अच्छाइयाँ बताने की कोशिश किए जा रहा है। गोपाल प्रसाद, ठीक, लेकिन हाँ बेटी, तुमने कुछ इनाम विनाम भी जीते हैं? अब उमा चुप है। राम स्वरूप इशारे के लिए खा। अब गोपाल प्रसाद जब उससे कुछ इनाम के बारे में पूछता है तो उमा वहाँ चुप है। राम स्वरूप इशारे के लिए खांसता भी है, लेकिन उमा चुप है, उसी तरह गर्दन झुकाए। गोपाल प्रसाद अधीर हो उठते हैं और राम स्वरूप सक पका जाते हैं, मतलब एकदम से हैरान हो जाते हैं। राम स्वरूप, जवाब दो उमा। हैं हैं जरा शर्माती है, इनाम तो इसने। गोपाल प्रसाद जरा बेरुखी सी आवाज़ में बोलते हैं, जरा इसे भी तो मुंह खोलना चाहिए। राम स्वरूप कहता है, उमा देखो आप क्या कह रहे हैं, जवाब दो इन्हें। उमा कहती है, हल्की लेकिन मजबूत सी आवाज़ में बोलती है, क्या जवाब दूं बाबूजी, जब कुर्सी मेज बिकती है तब दुकानदार कुर्सी मेज से कुछ नहीं पूछता, सिर्फ खरीदार को दिखला देता है, पसंद आ गई तो अच्छा है वरना।
राम स्वरूप चौंक कर खड़े हो जाते हैं। उमा उमा कहती है, अब मुझे कह लेने दीजिए बाबूजी, ये तो महाशय मेरे खरीदार बनकर आए हैं। इनसे जरा पूछिए कि क्या लड़कियों के दिल नहीं होता, क्या उनके चोट नहीं लगती, क्या बेबस भेड़ बकरियाँ हैं जिन्हें कसाई अच्छी तरह देखभाल कर। इतने में गोपाल प्रसाद ताव में आ जाते कहते, बाबू राम स्वरूप, आपने मेरी इज़्ज़त उतारने के लिए मुझे यहाँ बुलाया था। उमा कहती है बड़ी तेज आवाज़ में, जी हाँ, और हमारी बेइज्जती नहीं होती जो आप इतनी देर से नाप तोल कर रहे हैं। और जरा अपने इन साहबजादे से पूछिए कि अभी पिछली फरवरी में ये लड़कियों के हॉस्टल के इर्द गिर्द क्यों घूम रहे थे और वहाँ से कैसे भगाए गए थे। शंकर, बाबूजी चलिए यहाँ से। गोपाल प्रसाद, लड़कियों के हॉस्टल में क्या तुम कॉलेज में पढ़ी हो? अब राम स्वरूप जी चुप हैं। उमा बोलती है, जी हाँ, कॉलेज में पढ़ी हूँ, मैंने बीए पास किया है, कोई पाप नहीं किया, कोई चोरी नहीं की और न आपके पुत्र की तरह ताक झाँक कर कायरता दिखलाई है। मुझे अपनी इज़्ज़त, अपने मान का ख्याल तो है, लेकिन इनसे पूछिए ये किस तरह नौकरानी के पैरों पकड़कर अपना मुँह छिपाकर भागे थे। राम स्वरूप, उमा। गोपाल प्रसाद कहते हैं खड़े होकर गुस्से में, बस हो चुका बाबू राम स्वरूप, आपने मेरे साथ दगा किया। आपकी लड़की बीए पास है और आपने मुझसे कहा था कि सिर्फ़ मैट्रिक तक पढ़ी है। लाइए मेरी छड़ी कहाँ है, मैं चलता हूँ। बेंत ढूंढ कर उठाते हैं। बीए पास, उफ, गजब हो जाता, झूठ का भी कुछ ठिकाना है। आओ बेटे चलो। अब दरवाजे के रो बढ़ते हैं। फिर उमा कहती है, जी हाँ जाइए, ज़रूर चले जाइए, लेकिन घर जाकर जरा यह पता लगाइएगा कि आपके लाडले बेटे के रीढ़ की हड्डी। जी हाँ जाइए, ज़रूर चले जाइए, लेकिन घर जाकर जरा यह पता लगाइएगा कि आपके लाडले बेटे की रीढ़ की हड्डी है भी या नहीं, यानी बैकबोन। बाबू गोपाल प्रसाद के चेहरे पर बेबसी का गुस्सा है और उनके लड़के के रुलासापन, रुलासापन मतलब रोने वाला सा हो गया। दोनों बाहर चले जाते हैं। बाबू राम स्वरूप कुर्सी पर धम से बैठ जाते हैं। उमा सहसा चुप हो जाती है। प्रेमा का घबराहट की हालत में आना। प्रेमा, उमा उमा रो रही है। यह सुनकर राम स्वरूप खड़े होते हैं और रतन जो नौकर था वो आता है। रतन कहता है, बाबूजी मक्खन। सब रतन की तरफ़ देखते हैं और पर्दा गिरता है। तो ये थी पूरी कहानी रीढ़ की हड्डी, जिसमें उमा ने एक लड़के की बैकबोन होने या न होने के बारे में बताया है, जो कि उसके चरित्र होने से जुड़ी हुई है। यदि कोई व्यक्ति चरित्रवान होता है तो वही समाज के लिए एक रीढ़ की हड्डी का काम करता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको चैप्टर अच्छे से समझ आया है। धन्यवाद।